राधे राधे सभी बहनों को। आज हम सुनेंगे chandchhath ki katha. प्राचीन समय की बात है, एक नगर में एक धनवान सेठ और उसकी पत्नी रहते थे। उनके एक पुत्र भी था। सेठ की पत्नी की धर्म कर्म में रुचि नहीं थी। वह पुरानी परंपराओं को नहीं मानती थी। हिंदू परंपरा के अनुसार मासिक धर्म के समय पर स्त्री को रसोई का कार्य नहीं करना चाहिए, परंतु सेठ की पत्नी इन सब बातों को नहीं मानती थी और बिना ऋतु स्नान किए ही रसोई के कार्य करना, बर्तन आदि छूना जैसे काम करती थी। उसके इस दुराचरण का उसके पति के धर्म कर्म पर भी बुरा प्रभाव पड़ा और मृत्यु के बाद उन दोनों को बुरी योनियों में जन्म लेना पड़ा। सेठ के मरने के बाद बैल की योनि मिली। उधर सेठ की पत्नी को कुतिया की योनि में जन्म लेना पड़ा। इन योनियों में भी वे दोनों अपने बेटे के घर पर ही थे और उनके घर की रखवाली करते थे। एक दिन सेठ का श्राद्ध था। उसके बेटे ने अपनी स्त्री से कहा, आज पिताजी का श्राद्ध है, घर पर मैंने पंडित जी को न्योता दिया है, वो भोजन के लिए आएँगे। यह कहकर वह काम पर चला गया। सेठ की बहू ने श्राद्ध के लिए तरह तरह के पकवान और खीर बनाई। सेठ की बहू काम में व्यस्त थी और तभी वहाँ एक सांप आया और खीर के बर्तन में खीर चाटने लगा। उस पर बहू का ध्यान नहीं गया, परंतु उस कुतिया ने उस सांप को खीर में मुंह लगाते देख लिया। उसने सोचा कि बहू ने इस सांप को नहीं देखा और यही खीर यदि वो पंडित को खिलाएगी तो इसके जहर से उसकी मृत्यु हो जाएगी। यह सोचकर उसने कुतिया ने उस खीर के बर्तन को गिरा दिया। यह देखकर बहू को बहुत क्रोध आया और उसने कुतिया की लकड़ी को फेंक करके मारी, जो कि उस कुतिया की पीठ पर लगी। कुतिया को बहुत तेज चोट आई। बहू ने फिर दूसरी खीर बना ली। बहू और बेटे ने बड़े प्रेम से पंडित जी को भोजन कराया और दक्षिणा देकर विदा किया। उस दिन उस बहू ने उस कुतिया को कुछ भी खाने के लिए नहीं दिया। रात्रि में कुतिया बैल के पास आई और उससे बोली, आज आपका श्राद्ध था, आपके नाम पर पंडित को खूब स्वादिष्ट भोजन कराया गया, आपको भी अच्छे से भोजन मिला होगा, किंतु मुझे तो आज भोजन के बदले में मार खानी पड़ी। बैल ने उससे कारण पूछा तो कुतिया ने उसे सारी कुतिया ने उसे सारी कहानी सुनाई। तब बैल बोला कि मेरा भी आज का दिन अच्छा नहीं रहा, आज और दिनों से काम ज्यादा था और मुझे भी भरपेट भोजन नहीं मिला। जब कुतिया और बैल दोनों बात कर रहे थे तो बेटा और बहू सुन रहे थे। उनको उनकी बातें सुनकर बड़ा अचंभा हुआ और साथ ही दुख भी हुआ।
फिर अपने मन की संतुष्टि के लिए बेटे ने एक पहुँचे हुए पंडित को जाकर पूछा कि मेरे माता पिता मृत्यु के उपरांत अब किस योनि में है? तब उस पंडित ने बताया कि तुम्हारे पिता बैल और तुम्हारी माता कुतिया की योनि में दुख भोग रही है। वो अभी तुम्हारे घर में ही है। उसको यह जानकर बड़ा दुख हुआ। उसने पंडित जी से उसका कारण पूछा तो पंडित ने बताया कि तुम्हारी माता धर्म कर्म में विश्वास नहीं करती थी। वह धार्मिक रीति रिवाजों का अनुसरण भी नहीं करती थी। वह ऋतु काल में भी रसोई के काम कर लेती थी, जबकि मासिक धर्म के समय वह वर्जित होता है। उनको उसी पाप का दंड मिल रहा है। तब उस बेटे ने अपने माता पिता की उस योनि से मुक्ति का उपाय पूछा। तब पंडित जी ने उसे भाद्रपद की कृष्ण पक्ष की षष्ठी अर्थात चाँद छठ के व्रत के विषय में बताया और कहा कि जब पूजन के बाद कुंवारी कन्या चंद्रमा को अर्घ दे, तब वे दोनों अर्घ के जल के नीचे खड़े हो जाएँ, जिससे वह जल उन पर गिरे। इससे उनको इस योनि से मुक्ति मिल जाएगी। घर पहुंचकर उस बेटे ने बैल और कुतिया को बहुत प्रेम किया, उनको प्रेम से भोजन भी कराया। फिर जब चाँद छठ आई, तब उसने कुंवारी कन्या से चंद्र षष्ठी का व्रत और पूजन कराया। अर्घ के समय कुतिया और बैल को अर्ध के जल के नीचे लाकर खड़ा कर दिया। उन पर अर्ध का जल पड़ने से उनकी मुक्ति हो गई। इस प्रकार चाँद छठ का व्रत करने और पूजन करने से मनुष्य को पूर्व जन्म के पापों का भी निराकरण हो जाता है।